हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ ईवीएस का chapter five Anita and the honey bees. ये पूरा चैप्टर अनीता के बारे में है और किस तरीके से वो हनी बीज पालती है, किस तरीके से वो पढ़ाई करती है, उस चीज़ के बारे में पूरा का पूरा ये हमारा चैप्टर है। तो ये बताते हैं कि मेरा नाम अनीता कुशवाहा है, मैं बोचाहा विलेज में रहती हूँ जो कि बिहार के मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और मैं अपने पेरेंट्स के साथ रहती हूँ और मेरे दो छोटे भाई हैं और अभी मैं जो है कॉलेज में पढ़ रही हूँ और पढ़ने के साथ साथ कॉलेज में खुद पढ़ने के साथ साथ मैं छोटे बच्चों को भी अपने घर में पढ़ाती हूँ और मैं हनी बीज मधुमक्खी पालन भी करती हूँ। और ये सारी की सारी चीज़ें मेरे लिए आसान नहीं रही हैं। जब मैं छोटी थी मैं अपना पूरा का पूरा दिन जो है वो गोट्स के साथ बिताती थी, उनको चराने में, मतलब बकरी चराने में मैं बचपन में अपना पूरा दिन बिताती थी। मगर मेरा हमेशा मन करता था स्कूल में पढ़ाई करने का, मगर मेरे पेरेंट्स को पसंद नहीं था ये आइडिया कि जो लड़कियां हैं वो स्कूल में पढ़ने के लिए जाएं। और ड्रीम ऑफ अ स्कूल, एक दिन क्या हुआ, ये जो अनीता थी इसने पीप किया। पीप करने का मतलब होता है झांक करके देखना। झांक करके देखा गांव के अपने एक स्कूल में और वो खुद को रोक नहीं पाई और वो साइलेंटली मतलब चुपचाप जाकर अपने स्कूल के जो क्लास थी उसमें पीछे जाकर के बैठ गई और उन्हें इतनी ज़्यादा खुशी हुई कि जब वो घर वापस आई उन्होंने पिक की करेज मतलब हिम्मत जुटाई अपने पेरेंट्स से बात करने के लिए कि वो उनको पढ़ने के लिए स्कूल में भेजे। बट हाँ, पेरेंट्स को मतलब कोई इंटरेस्ट नहीं था उनको स्कूल में भेजने में, उन्होंने मना कर दिया। और उस दिन अनीता बहुत ज़्यादा रोई, क्राइड क्राइड मतलब है कि वो बहुत ही ज़्यादा रोई उस दिन। फिर एक टीचर जो थे विलेज के वो आए अनीता के पेरेंट्स के पास और उन्होंने एक्सप्लेन किया कि पढ़ना कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। टीचर ने ये भी बताया कि फिफ्थ क्लास तक की पढ़ाई के लिए उन्हें कोई भी मतलब फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, वो बिल्कुल फ्री है। फिर टीचर ने बताया कि पढ़ा पढ़ना मतलब जो है वो एक हर चिल्ड्रन का राइट होता है। फिर कुछ मतलब मान गए जो है थोड़ा बहुत इस बात से अग्री किया अनीता के पेरेंट्स और उन्होंने अनीता को स्कूल भेजना स्टार्ट कर दिया। अनीता के बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स तो नहीं आए स्कूल में, मगर वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछा करती थी अपने टीचर्स से। फिर नेक्स्ट है स्टेइंग इन स्कूल। फिर वो बताती है कि उन्होंने क्लास फिफ्थ कंप्लीट कर लिया। अब उनको पता था कि आगे अगर उन्हें क्लास सिक्स में पढ़ना है तो उन्हें काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे। फिर पेरेंट्स ने कहा कि भैया अब तुम्हें स्कूल छोड़ना पड़ेगा, मगर अनीता कहती हैं कि वो और भी ज़्यादा पढ़ना चाहती थी। और उन्होंने ये कैसे किया, उन्होंने अपने से छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ानी शुरू कर दी और इस तरीके से उन्होंने पैसे कमाए और ख़ुद अपनी पढ़ाई का खर्चा उन्होंने उठाया। फिर वो एक बताती है वन स्वीट मेमोरी। वो कहती हैं कि मेरे को याद है उस समय में जो है गांव के कुछ जो है लड़के वो भी पढ़ाया करते थे ट्यूशन।
उनको ये पसंद नहीं आई बात कि मैंने भी ट्यूशन्स पढ़ाने स्टार्ट कर दिया, टीचिंग करना स्टार्ट कर दिया है। तो वो लड़के उन बच्चों को स्कोल्ड करते थे। स्कोल्ड का मतलब होता है डांटना, स्केयर करते थे। स्केयर का मतलब होता है डराना। डांटते थे, डराते थे उन बच्चों को जो मेरे पास पढ़ने आते थे। तो कुछ समय तक ज़्यादातर बच्चों ने आना बंद कर दिया, मगर दो बच्चे फिर भी आ, आते गए। मगर फिर थोड़े टाइम बाद वो बच्चे फिर से मेरे पास आने लगे, क्योंकि मैं बच्चों को बहुत ही प्यार से, लव और केयर से पढ़ाती थी। अब इसमें आगे है, slowly I started talking to other parents. फिर धीरे धीरे क्या किया इन्होंने, अनीता ने बाकी सारे पेरेंट्स से भी बात करनी शुरू कर दी गांव के, कि वो अपनी डॉटर्स को, अपनी बेटियों को स्कूल भेजें। और अनीता के पेरेंट्स ने भी अनीता की काफ़ी हेल्प की बाकी सारे पेरेंट्स को कन्विंस कराने में, मनाने में कि वो अपनी बेटियों को जो है वो स्कूल में भेजे। और अनीता की मदर घर का सारा काम करती थी, कर लिया करती थी, जिससे अनीता को और भी ज़्यादा पढ़ाई करने का समय मिल जाया करता था। अब from school to bee keeping. अब बी कीपिंग में, बी कीपिंग का मतलब होता है मक्खी पालन। देखिए हमारे चैनल का नाम भी लर्नर बी है, तो इसमें हमें जो है इस वाली स्टोरी में भी हम बी कीपिंग के बारे में पढ़ रहे हैं। बी कीपिंग होता है मधुमक्खी पालन। तो there are many lychee trees in our area. तो वो कहती हैं कि हमारा जो इलाका है इसमें बहुत सारे लीची के पेड़ हैं और जो हनी बीज़ हैं, जो ये मधुमक्खी होती हैं, ये अट्रैक्ट होती हैं लीची के फ्लावर की तरफ। काफ़ी लोग जो हैं बी कीपिंग करते हैं, मधुमक्खी पालन करते हैं और उससे हनी, शहद कलेक्ट करते हैं। तो अनीता ने भी सोचा कि मैं भी ऐसा ही करती हूँ। फिर उनकी जो जर्नी है ये वाली स्टार्ट हुई बी कीपिंग वाली। उन्होंने क्या किया, एक गवर्नमेंट कोर्स रन कर रही थी मधुमक्खी पालन सिखाने के लिए, तो उन्होंने उस कोर्स को ज्वाइन कर लिया। और वो एक अकेली लड़की थी जो उस कोर्स में थी, बाकी सब लड़के होंगे। और उस ट्रेनिंग के दौरान उन्होंने ये सीखा कि जो हनी बी है वो अपने अंडे देती हैं अक्टूबर से लेकर के दिसंबर के टाइम में, और ये बेस्ट टाइम होता है बी कीपिंग स्टार्ट करने के लिए, मतलब मधुमक्खी को पालने के लिए अक्टूबर से दिसंबर का टाइम सबसे अच्छा होता है। अब देखिए अ सीक्रेट, वो ये बताती हैं कि उन्होंने मोटरसाइकिल चलाना सीखा और कई बार उनकी चोट भी लगी, मगर वो खुश हैं इस बात से कि उन्होंने इसको सीखा। देखिए इसके क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। वीडियो बना काफ़ी लेंदी हो जाता है अगर क्वेश्चंस और एक्सप्लेनेशन सब एक साथ करते हैं हम तो। अब बिकमिंग अ बी कीपर, अब वो बी कीपर बनी, मधुमक्खी पालन करने वाली कैसे बनी? तो उन्होंने अपना बी कीपिंग कोर्स कंप्लीट कर लिया था, मगर उनके पास कोई भी मनी नहीं थी, पैसे नहीं थे कि वो बी कीपिंग को स्टार्ट कर पाए। फिर उन्होंने पढ़ाना बच्चों को जारी रखा, छोटे बच्चों को वो पढ़ाया करती थी। तो इस तरीके से पढ़ाते पढ़ाते उन्होंने पाँच हज़ार रुपये अपने इकट्ठा कर लिए और इस मनी, इस पैसों से जो उन्होंने इकट्ठा किए थे, उन्होंने क्या किया, दो बॉक्स खरीदे, दो जिसमें वो बीज का पालन कर सकती थी। देखिए इस तरीके के बॉक्स होते हैं, वो उन्होंने खरीदे ताकि वो बीज को पाल सके। एक बॉक्स की कॉस्ट थी टू थाउजेंड रुपीज़, तो उन्होंने दो बॉक्स खरीदे और एक से उन्होंने बाकी जो पैसे बचे उससे उन्होंने सिरप ख़रीदा हनी बीज़ के लिए, मेडिसिन ली, ताकि बीहाइव्स को, जिस बीहाइव होते हैं जिस पे हनी बी को, मतलब हनी अपना, सॉरी जो मधुमक्खियाँ हैं अपना छत्ता बनाती हैं, छत्ते को बीहाइव कहते हैं।
तो भी हाइव को साफ़ करने की मेडिसिन उन्होंने लिए, सिरप्स वगैरह लिए शुगर बनाने के लिए ताकि मधुमक्खी वहाँ पर आए। फिर उन्होंने क्या किया, सितंबर का महीना आ गया। दिसंबर के टाइम तक वो कहती हैं, बताती हैं कि कितनी उनके पास बहुत सारी बीज हो गई थी कि उनको दो और जो है बॉक्सेस ख़रीदने पड़े। वो कहती है कि अभी भी मैं सीख रही हूँ बी कीपिंग के बारे में और कई बार क्या होता है, बीज जो है मुझे स्टिंग कर लेती है। स्टिंग का मतलब होता है काट लेना। कई बार बीज मुझे काट लेती है, मेरा हाथ और मेरा जो फेस है वो स्वेल हो जाता है। स्वेल होता है मतलब सूज जाना, मधुमक्खी के काटने से हाथ और मुँह सूज जाते हैं ना। और वो कहती हैं इसमें बहुत ज़्यादा दर्द भी होता है, मगर मैं किसको कंप्लेन कर सकती हूँ इस बारे में, ये काम तो मैंने ही खुद अपने लिए इस काम को करने का डिसाइड किया था। फिर आगे हमें बताते हैं, फाइंड आउट तो क्वेश्चंस हैं कि लीची ट्री के जो फ्लावर आ जाते हैं फेब्रवरी में आ जाते हैं। I put all my four boxes near lychee orchids. Orchid होता है बगीचा, तो वो कहते हैं कि लीची पे फ्लावर आ जाते हैं फरवरी में और मैंने अपने चारों लीची के बॉक्सेस जो हैं वो वहाँ पे रख देती हूँ इस फरवरी के टाइम जहाँ पे लीची के बाग होते हैं। I got twelve kilometre sorry kilograms of honey from each box और एक बॉक्स से मुझे बारह किलो हनी निकल जाता है। और ये जो हनी है शहद मैं पास के मार्केट में बेच देती हूँ और this was my first income from my honey bees. तो मतलब हनी बीज से उनकी जो उन्होंने पहले बेचे थे तो उसकी पहली इनकम थी और अब जो है वो बताती है अनीता कि मेरे पास ट्वेंटी बॉक्सेस जो हैं अब हैं। अब एवरी डे वो कहती हैं कि मैं साइकिल चला करके अपने कॉलेज जाती हूँ। कॉलेज जो है वो पाँच किलोमीटर दूर है और मेरी मदर जब मैं कॉलेज में रहती हूँ तो सिरप तैयार कर देती हैं बीज के लिए और मेरे फादर जो हैं बीज का ध्यान रखते हैं। फिर अनीता जो है, अब अनीता को आसपास के विलेज के सारे लोग जानते हैं। वो काफ़ी सारे विलेजेस में जाती हैं, लोगों से मीटिंग्स करती हैं और उन लोगों को समझाती हैं कि कितना ज़रूरी है पढ़ाई करना। Some sometimes people make fun of her. कई बार जो है लोग अनीता का काफ़ी मजाक उड़ाते हैं, बट अनीता जानती हैं कि वो जो कुछ भी कर रही हैं वो बिल्कुल सही कर रही हैं। और अनीता जो है वो होल सेलर बनना चाहती हैं। होल सेलर वो होते हैं जो इकट्ठा सामान जा कर के बेचते हैं, जिससे कि वो हेल्प कर सके गांव के लोगों को सही प्राइस जो है हनी का पाने के लिए। और फिर आगे इसमें है, आगे हमें बताते हैं जो हर बीहाइव होती है, हर बीहाइव, हर जो छत्ता होता है मधुमक्खी का, उसमें क्वीन भी होती है। एक सबसे बड़ी बी होती है जिसको हम क्वीन बी बोलते हैं, वो सारे अंडे जो है देती है। और कुछ उसमें मेल्स भी होते हैं हाइव में, मतलब जो उसका छत्ता होता है उसमें जो आदमी होते हैं, मतलब मेल्स होते हैं, वो काफ़ी कम होते हैं और जो बीज, फीमेल बीज ज़्यादा होती हैं। मोस्ट जो बीज होती हैं हाइव में वो वर्कर बीज होती हैं। अलग अलग, जैसे कि हमारे उसमें होता है ना, अलग अलग प्रोफेशंस होते हैं, लोग अलग अलग तरीके के काम करते हैं, इसी तरीके से बीज भी जो हैं, मधुमक्खियाँ भी अलग अलग तरीके के काम करती हैं। कुछ जो है वर्कर होती हैं जो नेक्टर लेके आती हैं, जो फूलों से रस चूस करके लेकर के आती हैं। और ये बीज जो है वो पूरा दिन काम करती हैं, वो हाइव बनाती हैं और जो बेबी बीज़ होती हैं ना, उनका ध्यान भी रखती हैं और इधर उधर जाती हैं बीज़ फ्लावर को सर्च, नेक्टर सर्च करने के लिए। नेक्टर होता है फूलों का रस, रस सर्च करने के लिए, ढूँढने के लिए। फिर वो नेक्टर कलेक्ट करती हैं फ्लावर से हनी के लिए। और जब जो बीज़ हैं फ्लावर उनको मिल जाते हैं, उससे नेक्टर्स ले आती हैं, तो वो स्पेशल काइंड ऑफ डांस करती हैं ताकि जब जैसे कि किसी एक हनी बी को पता लग गया कि ये यहाँ पे फूल हैं बहुत सारे और इसमें से वो नेक्टर्स ले सकती हैं, तो क्या करती हैं वो अलग तरीके का डांस करती हैं और उस डांस से बाकी सारी जो भी हाई बीज़ होती हैं उनको पता लग जाता है वहाँ पर नेक्टर है और सारी की सारी जो है बीज़ वहाँ पर पहुँच जाती हैं। और फिर उसके बाद वर्कर बी जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि वो सारा काम करती हैं। Worker bee, without worker bees there would be neither hive nor any nectar collection. मतलब वर्कर बी के बिना ना तो कोई भी हाइव होगा ना ही नेक्टर जो है कलेक्ट हो पाएगा। ऑल बीज जो हैं वो सारी की सारी जो है भूखी रह जाएंगी, हंग्री होते हैं, भूखे रह जाना, भूखा। तो मेल बीज जो होते हैं उनका कोई ज़्यादा स्पेशल काम नहीं होता, सारा मेनली काम जो है वर्कर बीज जो होती हैं फीमेल्स वही करती हैं। इसी तरीके से हमें आंट के बारे में, आंट जो एंट होती हैं, चींटियाँ होती हैं, तो एंट्स के बारे में भी बताया गया है कि एंट्स जो हैं वो साथ में रहती हैं, जैसे कि हनी बीज रहती हैं, उसमें भी एक क्वीन, क्वीन एंट होती है, वो अंडे देती है। सोल्जर एंट होती है, वो क्या करती है, गार्ड करती है सारे के सारे जो बेबी एंट्स होते हैं उनको। वर्कर एंट बहुत ज़्यादा बिजी होती हैं, खाना ढूंढ करके लेकर के आती हैं अपने नेस्ट तक। Termites and wasps also live like this. Termite जो ऑल्सो टर्माइट होता है दीमक, दीमक और बाकी दूसरे कीड़े मकोड़े भी इसी तरीके से रहते हैं और बहुत सारे काम जो हैं वो करते हैं। तो ये हमारा जो है चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हो गया है इसका complete. Thank you so much.